नमस्ते दोस्तों, तो कुछ टाइम से JJK के लेटेस्ट चैप्टर बोरिंग चल रहे थे, उन सब में ज़्यादा कुछ हो नहीं रहा था, इसीलिए मैंने वीडियो नहीं बनाई थी। बट अब जाकर कुछ मस्त हुआ चैप्टर में, चैप्टर 256 में मस्त हुआ। अब वो तो मैं आपको आगे बताने वाला हूँ इस वीडियो में। तो आज की वीडियो में मैं JJK का चैप्टर 254, 255 और 256 explain करने वाला हूँ। तो चलिए बिना किसी देरी के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो लास्ट वाले चैप्टर में सिर्फ कुसाकाबे ही बचा था, तो इसीलिए अब चैप्टर 254 में कुसाकाबे सुकुना से लड़ने वाला है। कुसाकाबे अपना अटैक के लिए तैयार होता है। New shadow style, simple domain, evening sword drawing. Sukuna बोलता है एक स्वॉर्ड ड्राइंग टेक्निक, वो भी मेरे खिलाफ, जो कि फ्लाइंग स्लैशेस चला सकता है। कुसाकाबे सोचता है भले इससे फर्क नहीं पड़ता कि ये कितना भी सिंपल है, एक डोमेन तो डोमेन ही होता है, एक एंटी डोमेन और एक एंटी बैरियर टेक्निक के ही जैसे एक सिंपल डोमेन भी श्योर हिट के प्रभाव को नकारने में ज़्यादा सक्षम होता है, लेकिन ये मेरे खुद के टेक्निक को बेअसर नहीं कर सकता। लेकिन जिस चीज़ से मैं ज़्यादा खुश हूँ वो ये है कि मेरे डोमेन के अंदर मेरी कर्स्ड एनर्जी के आउटपुट को बूस्ट मिल जाता है, जबकि सुकुना की पावर की एबिलिटी कुछ हद तक कमज़ोर हो गई है। और इसी के साथ सुकुना स्लैशेस से अटैक करता है और फिर कुसाकाबे उसे सामने से बेअसर कर देता है। सुकुना कहता है ओह गुड रिएक्शन टाइम। कुसाकाबे बताता है कि मैं कम या ज़्यादा सुकुना के मूवमेंट पर फोकस करके उसके स्लैशेस को पढ़ सकता हूँ या उसके कर्स्ड एनर्जी स्पार्क्स पर ध्यान केंद्रित करने से चीज़ों में थोड़ा सुधार ला सकता हूँ। मैं अपने खुद के ओरिजिनल प्रोग्रामिंग को अपने सिंपल डोमेन में शामिल कर सकता हूँ, जिससे मुझे मेरे डोमेन पर पूरी तरह से ऑटोमेटिकली इन्वेड करने वाली किसी भी चीज़ को रोकने की परमिशन मिलती है। और फिर उसके सामने एक और स्लैश आता है और वो भी उसे भी दूर फेंक देता है। कुसाकाबे सोचता है कि सुकुना वर्ल्ड कटिंग डिसमेंटल जरूर यूज करेगा। सुकुना कहता है गेस करो कि अगला क्या आएगा। कुसाकाबे बोलता है मुझे डराना बंद कर। फिर हम एक फ्लैशबैक देखते हैं जिसमें, हाँ फ्लैशबैक में gojo था। तो gojo कहता है उसके पास वो सिंपल डोमेन है ना, इसीलिए उसके पास एक इक्का भी है। gojo आगे कहता है कि बिगनर लोगों को आमतौर पर सिंपल डोमेन को यूज़ करने के लिए बाइंडिंग वाव का यूज़ करना ही करना पड़ेगा। फिर वहीं पर मीवा कहती है, आपको यहाँ पे कोने में मीवा दिख रही होगी <laughs> उसे पता नहीं गेगे ने ड्रॉ क्यों नहीं करा, लेकिन हाँ मीवा कहती है कि मेरा सिंपल डोमेन तभी मेंटेन किया जा सकता है जब मैं एक्टिवेशन के दौरान अपने दोनों पैरों को ज़मीन पर मजबूती से रख दूं। आपने देखा होगा मीवा ऐसा ही करती है, लेकिन कुसाकाबे भी ऐसा कर सकता है अच्छे से। और फिर gojo कहता है कि कुसाकाबे उस चीज़ को फ्रीली यूज़ कर सकता है, प्लस उसका जो रेंज है उस थिंग का वो बहुत ज़्यादा है, मतलब वो सिंपल डोमेन की रेंज को बढ़ा भी सकता है। और फिर gojo आइसक्रीम खाने लग जाता है। और जब फ्लैशबैक ख़त्म होता है तब हम देखते हैं कि वो रेंज को भी बढ़ा रहा होता है सुकुना की तरफ, जैसा कि gojo ने कहा था कुसाकाबे ये कर सकता है। फिर तभी सुकुना सोचता है इसने मुझे मेरी टेक्निक के टारगेट को एक्सपेंड करने के लिए, कर्ज एनर्जी को चार्ज अप करने से रोकने के लिए उसने अपने सिंपल डोमेन की रेंज को बढ़ा दिया है। और तभी हम अगले पैनल पे देखते हैं कि एक अटैक आ रहा है। मुझे तो ऐसा लग रहा है कि एक अटैक आ रहा है। और तभी हम देखते हैं कि सुकुना को बहुत सारे अटैक लगते हैं जो कि कुसाकाबे दे रहा होता है, लेकिन you know Sukuna इसे हील कर लेगा। और फिर हम प्रेजेंट में देखते हैं कि जो कुसाकाबे है उसकी तलवार टूट चुकी है और तभी कुसाकाबे शॉक्ड हो जाता है और सुकुना स्माइल करने लग जाता है। और बस इसी चीज़ को देखते हुए वहाँ बीच में एक कपड़ा सा आ जाता है सुकुना के मुंह पर, ताकि सुकुना को कुछ दिखे ना, और वो कुसाकाबे नहीं करा था ताकि सुकुना को कुछ दिखे ना। और कुसाकाबे उसके ऊपर एक मुक्का मारने लग जाता है, आप इस पैनल पर देख सकते हो। और फिर वो अपने पैर से हमला करता है सुकुना पर। फिर वो ये करके जहाँ पर सुकुना गिरने वाला होता है वहाँ पर भागता है और ये सब पूरी रोड पे चलते रहता है। यहाँ पे इस पैनल पे आप देख सकते हो। और हाथों के पास में, मतलब हाथों से हमला कर रहा है, फिजिकली अटैक कर रहा है वो। और ये करके तब जो कुसाकाबे है वो कहता है कि ये मेरे लिए अच्छा नहीं है, मैं अपना पूरा जोर दे रहा हूँ, मैं ऐसा तो हूँ ही नहीं, मतलब मैं ट्राई ही क्यों कर रहा हूँ। अब वही अगले पैनल पे गेगे ने इस तरह की चीज़ें लिखी हैं ताकि वो हाइप अप कर सके कुसाकाबे को। और कुसाकाबे भी अपने फ्लैशबैक में यही कहता है कि मैं मीवा और बाकी सबको भी बचाऊंगा। और यहाँ पे gojo, नानामी और मेमे कह रहे होते हैं कि हाँ वो बहुत ज़्यादा काइंड गाय है। और तभी हम देखते हैं इस पोज में कुसाकाबे को, जहाँ पे वो कहता है कि ये मेरे दिमाग में अभी आना नहीं चाहिए, मुझे कैसे भी करके सुकुना को रोकना ही होगा ताकि मैं मीवा और बाकी प्लेयर को बचा सकूँ। और फिर वो बोलता है न्यू शैडो स्टाइल, और वो अपना हाथ आगे करता है और तभी उसकी जो सॉर्ड है उसमें से कुछ चीज़ निकलती है और वो बोलता है मून लाइट व्हील, लेकिन उस चीज़ को वो अपने हाथों से रोक देता है, जैसे आइजन ने ब्लीच में रोका था। खैर वो तो किसी को नहीं पता। हाँ तो सुकुना भी यही करता है, सुकुना अपने हाथ से रोक देता है और कहता है कि aiming for my damage heart I see, मतलब कि वो बोलता है कि तुम मेरे हार्ट में अटैक कर रहे थे। और अगले पैनल पे हम देखते हैं चॉप्ड, मतलब सुकुना ने सबको चॉप्ड कर दिया था और इसीलिए मैं कह रहा था चैप्टर बोरिंग हो रहा है और इसीलिए मैंने इसका एक्सप्लेनेशन भी तब नहीं बनाया था। और यहाँ पर फिर उई उई भी आ जाती है कुसाकाबे को लेने के लिए, लेकिन तभी उई उई के पीछे सुकुना होता है। वो बोल रहा होता है कि अब तुम मुझे बहुत ज़्यादा ट्रबल दे रहे हो, तो मैं तुम्हें देखता हूँ, तुम्हारे ठिकाने लगाना पड़ेगा। और जैसे ही उई उई पीछे मुड़ता है तभी उसको बचा बचाते हुए ये बंदा आ जाता है और ये दूसरा भी बंदा आ जाता है इसके नीचे। हाँ मतलब ये जो gojo से लड़ा था ये बचा लेता है उसे। The man who went toe to toe with Gojo Satoru, Miguel joins the battle, ऐसा गेगे ने लिखा है अब इसको हाइप अप करने के लिए। अब ऐसे तो इनकी फाइट भी होती है जो कि मैं अब बात करने वाला हूँ 255 चैप्टर में, अब उसको explain करते हैं। अब जिसको नहीं पता है लारोई कौन है, तो लारोई गेतो का एक ओल्ड फैमिली से मेंबर है जिसने पार्टिसिपेट किया था the night parody of the hundred demon में, जस्ट लाइक मिगुएल। और यहाँ तक कि हमें एक फ्लैशबैक भी दिखाया जाता है जिसमें यूता मना रहा होता है मिगुएल को कि वो सुकुना से लड़े, लेकिन उस रिक्वेस्ट को मिगुएल रिजेक्ट कर देता है क्योंकि मिगुएल को पता था कि gojo सातोरू के सामने उसका कोई चांस नहीं था और जिसने खुद gojo सातोरू को डिफीट कर दिया है वो किंग ऑफ कर्सेस से मैं कैसे लड़ूंगा। लेकिन लारोई रिक्वेस्ट करता है मिगुएल से कि वो फाइनल ब्लो दे सुकुना को, क्योंकि अब जो सुकुना है वो बहुत ज़्यादा मतलब बर्न हो चुका है, बहुत ज़्यादा जल चुका है gojo से लड़ते हुए, और उस बहुत ज़्यादा वीक भी हो चुका है कहीं पर भी अगर देखा जाए तो। और लारोई फाइनली मिगुएल को कन्विंस कर लेता है और जो चैप्टर है वो फीचर करता है प्रेजेंट सिनेरियो को, जहाँ पर लारोई और मिगुएल किंग ऑफ कर्सेस से फाइट करते हैं और यहाँ तक कि वो बहुत ज़्यादा ईजिली सुकुना के स्लैशेस को डॉज भी कर लेते हैं और यहाँ तक कि उसके बीच में भी जंप कर देते हैं। जो लारोई की कर्स टेक्निक है उसे कहा जाता है हार्ट कैच, जो कि अलाउ करती है किसी भी टारगेट को ग्रैब करने की यूजिंग एक इमेजिनरी हैंड। आप यहाँ पे इमेजिनरी हैंड भी देख सकते हो। अब जो हैंड है वो अपने आप को भी रिस्टोर कर सकती है अगर उसे डिस्ट्रॉय कर दिया जाए, बट इसका डाउन साइड है वो ये है कि जब जो भी इफेक्ट उसके हैंड में पड़ेगा उसका वन एंड टेंथ डैमेज लारोई की बॉडी में भी पड़ेगा, मतलब उसे सफ़र करना पड़ेगा इस चीज़ से। लारोई की टेक्निक जो है वो बहुत ज़्यादा कुछ इंटरेस्टिंग होल्ड नहीं करती जिससे सुकुना को इंटरेस्ट आए, बट वो मिगुएल को अपने सामने देखना चाहता है, मतलब वो मिगुएल की बस मदद ही कर रहा है। अब मिगुएल की वो मदद क्यों कर रहा है? क्योंकि जो मिगुएल की कर्स टेक्निक है वो है हाकुनो लाना, जो कि अलाउ करती है किसी भी बॉडी को कैच करके उससे अपने रिदम से डॉज करने की, मतलब इस तरह की कर्स एनर्जी है वो। और कर्स एंड एम्पलीफाई जो है उसकी फिजिकल एबिलिटी है। और चैप्टर अगेन फीचर करता है एक ब्रीफ फ्लैशबैक को, जहाँ पर gojo explain करता है मिगुएल की टेक्निक और कहता है कि अगर मैं कहूँ कि ये बहुत ज़्यादा यूज़फुल है तब भी ये इतना ज़्यादा स्कैरी भी नहीं है। हालांकि जो मिगुएल की फिजिकल एबिलिटी है और उसी के अलग साइड वो बहुत ज़्यादा टेरिफाइंग भी है। मिगुएल बहुत ज़्यादा ऑफेंड हो जाता है क्योंकि जो एनालाइज करता है gojo उसको बीइंग अ रेसिस्ट, <laughs> हाँ मतलब वो वो क्या बोलते हैं उस पर ऐसे ब्लेम मारता है कि gojo जो रेसिस्ट है उसके आगे, और फिर gojo भी बहुत ज़्यादा अपॉलोजी करता है इस बारे में। अगर हम प्रेजेंट टाइम में आए तो यूजी चोजो और जो माकी है वो बैटल बैटल फील्ड में फिर से एंटर करती है, यूजी और माकी जो है वो सुकुना के दो आर्म को काट देते हैं और उसी समय यूजी भी एक स्टेप फॉरवर्ड जाता है उसको अटैक करने के लिए, और ये भी सोचता है कि वो अब कर्स एनर्जी को यूज़ नहीं कर सकता, सॉरी रिवर्स कर्स टेक्निक को यूज़ नहीं कर सकता। हाउएवर सुकुना भी अपने एक सेकंड ब्लैक फ्लैश को यूज़ करता है। नैरेटर explain करता है कि gojo सातोरू ने अपनी आरसीटी फिर से रिगेन करी थी जब उसने ब्लैक फ्लैश मारा था लारोई पर, और चैप्टर इम्प्लाई करता है कि जो सुकुना है उसने भी इस चीज़ को रिगेन कर लिया है जैसे gojo सातोरू ने करा था, और अब यहाँ पर ये कंफर्म भी हो चुका है। अब मैं आपको explain करता हूँ 256 चैप्टर, जिसमें बहुत कुछ हुआ। और फाइनल चीज़ जो मैं बताने वाला हूँ उससे आप शॉक्ड मत होना। हमें सबसे पहले समझना पड़ेगा कि ब्लैक फ्लैश होता क्या है, जो कि gojo explain करता है उसके बारे में कि ये वर्क कैसे करता है। तो एक फ्लैशबैक में हम जानते हैं कि gojo जो है वो क्वेश्चन कर रहा होता है कि वो क्यों ब्लैक फ्लैश इंटेंशनली यूज़ नहीं कर पाता। अब आपको पता ही होगा जो ब्लैक फ्लैश है वो आप अपनी मर्ज़ी से यूज़ नहीं कर सकते। gojo दूसरों से पूछता है कि बाकी लोग ऐसा क्यों समझते हैं कि मैं इंटेंशनली ब्लैक फ्लैश को यूज़ कर सकता हूँ, और लोग ऐसा समझते हैं कि उसकी सिक्स आइज़ की वजह से Gojo black flash intentionally use कर सकता है। लेकिन फिर वो कहता है कि ये इतना भी सिंपल नहीं है, यहाँ पर कोई भी ऐसा आंसर नहीं है, कोई भी ऐसा अच्छा आंसर नहीं है जिससे हम बता पाएँ कि तुम किसी ब्लैक फ्लैश को एक्टिवेट कर सकते हो। जब gojo ऑल आउट जाकर फाइट करता है तो वो अपने पंच को इम्ब्यूट कर देता है कर्स एनर्जी से। हालांकि जो ब्लैक फ्लैश होता है वो डिपेंड करता है लक पर, यहाँ तक कि gojo जैसे बंदे पर भी। gojo बात करता है नानामी के बारे में और बताता है कि जो नानामी है उसका ज़्यादा बड़ा रिकॉर्ड है उससे, फॉर अगर हम बात करें कंजिक्यूटिव ब्लैक फ्लैश मारने की तो। लेकिन अगर हम टोटल ब्लैक फ्लैश मारने की बात करें कि बहुत ज़्यादा ब्लैक फ्लैश कौन मार सकता है, तो उसमें gojo ज़रूर जीतेगा। उसकी फाइट इतनी भी ज़्यादा देर तक नहीं चलने वाली, तो उसके पास बहुत ज़्यादा कम अपॉर्चुनिटी बच जाती है कि वो ब्लैक फ्लैश को यूज़ कर सके। यहाँ तक कि वो ऑथर का नोट है वो भी कहता है कि जो यूजी है वो भी gojo को सरपास कर देगा अगर हम ओवरऑल ब्लैक फ्लैश मारने की बात करें तो। मिगुएल सोचता है कि ये जो सिचुएशन चल रही है ये बहुत ज़्यादा बैड है, क्योंकि सुकुना जो है ऐसा हो सकता है कि वो मोमेंटम को गेन कर ले, और यूजी भी सोचता है कि अगर सुकुना फिर से रिवर्स कर्स टेक्निक का आउटपुट अपने आप पा ले तो वो वही हाल होगा जैसा gojo का हुआ था। और फिर चोजो भी रियलाइज़ करता है कि मिगुएल और लारोई इनकी हेल्प करने के लिए आए हैं, तो आरसीटी यूज़ करने से पहले सुकुना को इन्हें रोकना होगा, वो भी साथ में मिलकर, रोकना क्या मारना होगा। अब इसके आगे यूजी, चोजो, माकी अटैक करते हैं सुकुना पर, जो कि ब्लैक फ्लैश से वापस मारता है। ये यूजी है वो रेलिंग यूज़ करता है सुकुना को ट्रैप करने के लिए, वहीं पर चोजो यूज़ करता है सुपरनोवा को। सुकुना अवॉइड करता है सुपरनोवा को और एस्केप कर जाता है। माकी फिर चेस करती है सुकुना को और उसके बाद वो उसको स्टैब करने का भी ट्राई करती है, लेकिन सुकुना उसकी जो स्वॉर्ड है वो पकड़ लेता है। फिर चोजो रियलाइज़ करता है कि माकी जो है वो एयर का यूज़ कर रही है एज सपोर्ट के लिए जब वो फाइट करती है सुकुना से, और जब सुकुना ब्लैक फ्लैश माकी पर यूज़ करता है। माकी नोटिस करती है कि जो सुकुना का अटैक का आउटपुट है उसके स्लैशेस के लिए वो बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो चुका है। सुकुना फिर से एक वेव भेजता है स्लैशेस की, लेकिन चोजो उसे ब्लॉक कर लेता है। फिर उसके बाद एक दूसरी वेव स्लैशेस की आती है चोजो की तरफ, बट चोजो के वो स्लैश लगता उसी से पहले सुकुना उसके पीछे अपीयर हो जाता है और वहीं पर चोजो ऑफ गार्ड हो जाता है। अब जैसे ही चोजो ब्लॉक करने की कोशिश करता है, सुकुना उसके पीछे आता है और उसे एक दीवार में फेंक कर मारता है और उस पर एक ब्लैक फ्लैश को भी लैंड करता है। चोजो वैसे उस डैमेज को कम कर पाता है अपने ब्लड से बने हुए आर्मर को, जो कि उसने पहले शिबुया में भी यूज़ किया था। और फिर वो सुकुना को जो एक हाथ है उसको पकड़ लेता है और फिर यूजी जो है वो सुकुना को पंच मारता है उसके मुंह पर, जो कि उसे वापस लगता है। चोजो कहता है कि इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, तुम कितना भी ब्लैक फ्लैश मार लो ताकि सुकुना मोमेंटम वापस ला पाए। अगर यूजी उसको कुछ मारता है तो सुकुना की कर्स एनर्जी का जो आउटपुट है और उस पर जो मेगुमी की बॉडी का जो कंट्रोल है वो कम ही होगा। मिगुएल कहता है कि लारोई जो है उसने बहुत ज़्यादा हेल्प कर ली है, अब उसे वापस चले जाना चाहिए, बट लारोई इसे मना कर देता है और कहता है कि मुझे भी कुछ करना ही होगा। अब सुकुना जो है वो यूजी को ग्राउंड पर फेंकने की कोशिश करता है, बट यूजी जो है वो पियर्सिंग ब्लड यूज़ करता है पहली बार। मतलब उसने पहली बार तो यूज़ नहीं करा, लेकिन ऐसे स्क्रीन पर दिखाया नहीं गया था, मतलब पैनल में पूरा दिखाया ही नहीं गया, लेकिन यहाँ पर एक्चुअली में दिखाया गया था। और सुकुना उसे धक्का मारने की कोशिश करता है, लेकिन यूजी उसके सामने आ जाता है। और फिर नरेशन कहता है कि माहितो ने नोटिस कर लिया था जब ब्लैक फ्लैश आ रहा था यूजी से, और फिर इसी वक्त सुकुना भी नोटिस करता है, लेकिन उसके माइंड में ये था कि वो कहीं और से आया है। अब लारोई की कर्स टेक्निक जो है वो अलाउ करती है किसी को भी ग्रैब करने की, अब चाहे वो उसका हार्ट हो या कॉन्शियसनेस हो किसी और की जो वो पहले ग्रैब कर चुकी है, तो इसीलिए वो सुकुना की कॉन्शियसनेस को ग्रैब कर लेता है। जिस समय यूजी हिट करता है सुकुना को बहुत ज़्यादा इनक्रेडिबल लार्ज ब्लैक फ्लैश से, और इस पॉइंट ऑफ टाइम पर जो नैरेटर है वो मेंशन करता है कि यूजी अवेकन हो चुका है, क्योंकि उसने बहुत ज़्यादा ब्लैक फ्लैश यूज़ किया था तो उसने अपने फुल पोटेंशियल को अनलॉक कर लिया है।
और बस अब नेक्स्ट वीक जो है वो JJK ब्रेक पर है, तो हमें इंतज़ार करना होगा बहुत ज़्यादा। लेकिन यहाँ पर एक अच्छी चीज़ ये है कि कुछ अच्छा तो हुआ है मेन कैरेक्टर के साथ। अब हम कह सकते हैं कि हाँ भाई ये बंदा मेन कैरेक्टर है। अब देखते हैं आगे क्या होगा। वैसे तो वीडियो लेट है, लेकिन अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। मैं ऐसे ही वीडियो लाते रहूँगा और लाने की कोशिश भी करूँगा। तो मिलते हैं अगले वाले चैप्टर में या फिर अगले वाली वीडियो में, मैं आपको वहीं पर मिल जाऊंगा। तो प्लीज़ जाने से पहले लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर लेना और कमेंट करके ये बताना कि आपको ये तीनों चैप्टर में से कौन सा चैप्टर सबसे बढ़िया लगा। मुझे तो लगा कि 256 चैप्टर ज़्यादा अच्छा था क्योंकि वहाँ पर यूजी अवेकन होता है। आप अपना बताना। तब तक के लिए वीडियो देखने के लिए धन्यवाद और जय श्री राम।